Economics का एग्जाम देने वाले हैं। तो दोस्तों इसमें से आपको जो है बहुत सारे क्वेश्चन, लगभग 30 से 35 क्वेश्चन पूछे जाने वाले हैं बिहार बोर्ड एग्जाम में। सो इसीलिए वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखेगा। और जैसा न्यू पैटर्न में आपको 100 ऑब्जेक्टिव पूछा जाएगा तो 100 ऑब्जेक्टिव को हम लोग कवर करने वाले हैं इस वीडियो में। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट करते हुए क्वेश्चन नंबर एक से। तो चलिए यहाँ पर आ चुके क्वेश्चन नंबर एक, क्या बोला जा रहा है पर कह रहा है कि अर्थव्यवस्था को वर्गीकृत किया जा सकता है, तो किससे किया जा सकता है दोस्तों? तो इसका राइट आंसर कौन सा होगा? पूंजीवादी या फिर ये देखिए हम फटाफट बोलेंगे तो इसका राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा, यानी इनमें से सभी। अब आगे की ओर बढ़ते हैं दोस्तों, हम फटाफट बोलने वाले हैं क्योंकि दोस्तों वीडियो बहुत लंबा हो सकता है, क्योंकि 100 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो है बिहार बोर्ड ने पूछा है। तो दोस्तों हम लोग 100 ऑब्जेक्टिव को कवर करेंगे इस वीडियो में। अब देखिए दूसरा नंबर क्या बोल रहा है, कह रहा है कि अर्थशास्त्र चयन का तर्कशास्त्र है, किसने कहा? तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? तो एक नंबर का, दो नंबर का राइट आंसर ए नंबर हो जाएगा, यानी Hicks right answer A number हो जाएगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर तीन आ चुकी है, क्या बोल रहा जा रहा है? उस वक्र का नाम बताए जो किसी देश की आर्थिक समस्या दर्शाती है। दोस्तों इसका राइट आंसर कौन सा होगा? तो तीन नंबर का राइट आंसर डी नंबर, यानी उत्पादन संभावना वक्र। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर चार क्या बोल रहा है? उपभोक्ता व्यवहार का अध्ययन किया जाता है, तो किससे? इसका राइट आंसर सी हो जाएगा, यानी आय सिद्धांत में। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर पांच क्या बोल रहा है? ऐसी वस्तुएं जिनका एक दूसरे के बदले प्रयोग किया जाता है कहलाता है, क्या कहलाता है? इसका राइट आंसर पांच नंबर का डी नंबर हो जाएगा, यानी इनमें से कोई नहीं। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर आ चुके हैं यहाँ पर आठ नंबर, क्या बोला जा रहा है दोस्तों? कह रहा है कि गिफिन वस्तुओं के लिए कीमत मांग की लोच होती है, तो इसका राइट आंसर छह नंबर का ए नंबर हो जाएगा, यानी ऋणात्मक होती है। दोस्तों अगर लाइव क्लास पढ़ना चाहते हैं तो चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां जाकर उस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और दोस्तों आज का इस वीडियो में हम लोग 100 क्वेश्चन को पढ़ने वाले हैं जो बिहार बोर्ड ने अभी अभी इंटरनेट पर जारी किया है। सात नंबर क्या है? अल्पकालीन उत्पादन फलन निम्नलिखित में से संबंधित है, तो किससे? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ए नंबर, यानी मांग की नियम से। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर आठ क्या बोल रहा है? निम्नलिखित में से कौन स्थिर लागत नहीं है? तो आठ नंबर का राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा, फैक्ट्री का किराया जो है राइट आंसर हो जाएगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर नौ क्या बोल रहा है? कह रहा है कि माइक्रोज शब्द है, तो माइक्रोज शब्द क्या है? इसका राइट आंसर बी हो जाएगा, यानी ग्रीक शब्द है। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर दस क्या बोल रहा है यहाँ पर, अर्थशास्त्र की केंद्रीय समस्याएं कौन सी है? तो दस नंबर का बी नंबर राइट आंसर, साधनों का कुशलतम उपयोग। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह क्या बोल रहा है, उपयोगिता का गुणनवाचक सिद्धांत किसने प्रस्तुत किया? तो इसका राइट आंसर बी नंबर हो जाएगा, यानी पीगू, पीगू राइट आंसर हो जाएगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं। तो दोस्तों वीडियो अगर मैं फटाफट बोल रहा हूं तो आप लोग को जो वीडियो पॉज करके देख सकते हैं और इसका आंसर मिला सकते हैं। कॉफ़ी के मूल्य में वृद्धि होने से चाय की मांग बढ़ती है, घटती है या क्या होती है? तो इसका राइट आंसर ए नंबर हो जाएगा, यानी बढ़ती है। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर चुके दोस्तों तेरह, आवश्यक वस्तुओं की मांग की लोच होती है। तो इसका तेरह नंबर का राइट आंसर सी नंबर होगा, यहाँ पर ऑप्शन में है इकाई से अधिक, राइट आंसर सी नंबर होगा। अब देखिए क्वेश्चन नंबर चौदह क्या बोला जा रहा है दोस्तों, कह रहा है कि परिवर्तनशील अनुपातों के नियम के प्रथम चरण है। तो चौदह नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर ए नंबर हो जाएगा, यानी सीमांत और औसत उत्पादन दोनों बढ़ता है। चलिए अब देखते हैं आगे की ओर। तो यहाँ पर देखिए सभी जवाब दीजिए फटाफट। तो यहाँ क्या बोला जा रहा है, उत्पादन में वृद्धि के साथ साथ कुल लागत की एवं कुल स्थिर लागत का अंतर हो रहता है। तो इसका राइट आंसर कौन सा होगा, सभी कोई फटाफट बोलिए। चलिए वेरी गुड। तो इसका राइट आंसर पंद्रह नंबर का ए नंबर स्थिर रहता है। बहुत अच्छा, सभी जवाब दीजिए। अब यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर सोलह क्या कह रहा है, आप भी अपने स्क्रीन में देखिए और फटाफट जवाब दीजिए। निम्नलिखित में से किस बाजार दिशा में सीमांत आगम शून्य अथवा ऋणात्मक हो सकता है? तो सोलह नंबर का राइट आंसर सी नंबर होगा, यानी ए और बी दोनों हो जाएगा। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह की ओर। सत्रह नंबर क्वेश्चन क्या बोला जा रहा है, उत्पादन संतुलन की निम्नलिखित में कौन सी रीतियां हैं? तो सत्रह नंबर का राइट आंसर सी नंबर हो जाएगा, यानी ए और बी दोनों हो जाएगा यहाँ पर राइट आंसर। अब बढ़ते हैं आगे की ओर दोस्तों। चलिए क्वेश्चन नंबर आ चुके हैं यहाँ पर अठारह, क्या बोला जा रहा है, किस बाजार में औसत अगम आगम वक्र अक्ष के समांतर होता है? तो अठारह नंबर का सभी को जवाब दीजिए फटाफट। चलिए वेरी गुड। तो इसका राइट आंसर ए नंबर, यानी पूर्ण प्रतियोगिता। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर उन्नीस नंबर क्या बोला जा रहा है, पूर्ति की कमी का कारण है। पूर्ति की कमी का कारण क्या होता है? तो उन्नीस नंबर का सी नंबर राइट आंसर, यानी क्या हो जाएगा दोस्तों, देखिए यहाँ पर बी दे दिया है बट सी होना चाहिए। उद्योगों में फार्मों की संख्या में कमी, ठीक है, बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर आ चुके हैं यहाँ पर बीस, क्या बोला जा रहा है, निम्नलिखित में कौन सा कथन सही है? निम्नलिखित में कौन सा कथन सही है? तो बीस नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो डी नंबर, यानी इनमें से सभी हो जाएगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर इक्कीस क्या बोला जा रहा है, जब कीमत में थोड़ा सा परिवर्तन होने पर पूर्ति में ज़्यादा वृद्धि हो तो पूर्ति का स्वरूप होगा, क्या होगा? तो इक्कीस नंबर का राइट आंसर बी नंबर, यानी बेलोचादार, बेलोचदार राइट आंसर हो जाएगा ए बी नंबर। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, यहाँ पर आ चुके क्वेश्चन नंबर 22, क्या बोला जा रहा है? बाजार स्थित जिसमें वस्तु का केवल एक वक्र होता है, तो इसका राइट आंसर 22 नंबर का क्या होगा? तो डी नंबर, यानी इनमें से कोई नहीं। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर आ चुके तेईस नंबर। देखिए एक अधिकार बाजार किसे दर्शाता है? तो इसका राइट आंसर जो है तेईस नंबर का ए नंबर, यानी उत्पादन प्रक्रिया। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 24, क्या बोला जा रहा है? कीमत निर्धारण प्रक्रिया में समय तत्व का विचार किससे, किसने प्रस्तुत किया? 24 नंबर का राइट आंसर तो सी नंबर, यानी क्या हो जाएगा दोस्तों? मार्शल राइट आंसर हो जाएगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 25, देखिए क्या बोला जा रहा है? निम्न में से कौन एक अधिकार फॉर्म के संतुलन की शर्त नहीं है? तो 25 नंबर का राइट आंसर सी नंबर हो जाएगा, यानी सीमांत लागत वक्र सीमांत आगम वक्र के नीचे से काटती है। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, यहां पर देखिए क्वेश्चन नंबर 26 क्या बोला जा रहा है? पूर्ण प्रतियोगिता के फॉर्म में, तो 26 नंबर का राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? डी नंबर, यानी इनमें से कोई नहीं होगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, यहां पर आ चुके क्वेश्चन नंबर 27, सारे को हम लोग 100 ऑब्जेक्टिव को प्रश्न को देखने वाले हैं और इसका हल को जो है हम लोग देख लेंगे। देखिए साधन कीमत निर्धारण के निम्न में से कौन से घटक है? तो इसका राइट आंसर सत्ताईस नंबर का ए नंबर, यानी क्या हो जाएगा? लागन राइट आंसर हो जाएगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर आ चुके अट्ठाईस नंबर, सभी को जवाब दीजिए फटाफट। देखिए कृषि उत्पादन के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य निम्नलिखित में से कौन है? तो 28 नंबर का राइट आंसर ए नंबर हो जाएगा, यानी क्या हो जाएगा? कीमत निम्नतम सीमा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, यहाँ पर आ चुके क्वेश्चन नंबर 29, अवसर लागत में लागत का वैकल्पिक नाम है, तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? तीस नंबर का, उनतीस नंबर का डी नंबर, यानी औसत लागत हो जाएगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर, चलिए तो यहाँ पर आ चुके क्वेश्चन नंबर क्या बोला जा रहा है? उनतीस, सॉरी तीस नंबर क्या बोल रहा है? अल्पकालीन उत्पादन की दिशा में एक विवेकशील उत्पादन किस अवस्था में उत्पादन करना पसंद करेगी करेगा? इसका राइट आंसर क्या होगा? तीस नंबर का डी नंबर, यानी इनमें से कोई नहीं राइट आंसर होगा। देख लीजिए यहाँ पर सारा ऑप्शन में गलत है। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर आ चुके इकतीस, क्या बोला जा रहा है? करेगी व्यापक अर्थशास्त्र की निम्नलिखित में से कौन सी उपयोगिता है? तो 31 नंबर का राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? तो 31 का ए नंबर, यानी सरकारी आर्थिक नीति का निर्माण। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, चलिए यहाँ पर आ जाइए क्वेश्चन नंबर बत्तीस, देखिए क्या बोला जा रहा है? चक्रीय प्रवाह के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन शामिल है? तो इसका राइट आंसर बत्तीस नंबर का क्या हो जाएगा? डी नंबर राइट आंसर, इनमें से कोई नहीं राइट आंसर हो जाएगा।
अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर तैंतीस क्या बोला जा रहा है पर कह रहा है कि एक लेखा वर्ष में किसी देश की घरेलू सीमा में सभी उत्पादकों द्वारा जितनी अंतिम वस्तुओं और सेवाओं का उत्पादन होता है उनकी बाजार कीमत के योग को कहा जाता है। क्या कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी नंबर, यानी N M P M P कहा कहलाता है। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर आ चुके चौंतीस नंबर, क्या बोला जा रहा है? कह रहे निम्नलिखित लाभ के निम्नलिखित में से घटक है, तो इसका चौंतीस नंबर का राइट आंसर सी नंबर हो जाएगा, यानी निगम लाभ कर। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर पैंतीस क्या बोला जा रहा है? कह रहा है कि वह क्षेत्र जो एक वस्तु को दूसरी में परिवर्तित करता है कहलाता है, क्या कहलाता है? तो इसका राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा, यानी इनमें से कोई नहीं राइट आंसर हो जाएगा। अब बढ़ते हैं आगे की ओर, क्वेश्चन नंबर छत्तीस क्या बोला जा रहा है? कहीं निम्न में से कौन सही है? छत्तीस नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए नंबर, यानी परोज्य आय, व्यक्तिगत आय, प्रत्यक्ष कर, राइट आंसर ए नंबर हो जाएगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर सैंतीस क्या बोला जा रहा है? पूंजी के स्टॉक की वृद्धि कहलाती है। पूंजी के स्टॉक की वृद्धि क्या कहलाती है? तो इसका राइट आंसर यानी सैंतीस नंबर का ए नंबर, यानी पूंजी ह्रास कहलाती है। चलिए अब आगे की ओर बढ़ते हैं। चलिए तो यहाँ पर क्या बोला जा रहा है दोस्तों, द्वितीय क्षेत्र में कौन सी सेवाएं सम्मिलित है? तो अड़तीस नंबर का राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा, यानी विनिर्माण हो जाएगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर आ चुके दोस्तों क्या है? उनचालीस, जीएनपी और फीतक क्या है, बराबर क्या होता है? तो इसका राइट आंसर उनचालीस नंबर बी नंबर, यानी क्या हो जाएगा दोस्तों, नगद जीएनपी बाई वास्तविक जीडीपी इंटू हंड्रेड। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर आ चुके दोस्तों, क्या बोला जा रहा है चालीस नंबर, मुद्रा के स्थैतिक और गत्यात्मक कार्यों का विभाजन किसने किया? तो चालीस नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी नंबर क्या हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पर डी नंबर हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर आ चुके इकतालीस, क्या बोला जा रहा है? कह रहा है कि प्रकृति के आधार पर मुद्रा का वर्गीकरण है, तो इकतालीस नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो डी नंबर राइट आंसर, यानी इनमें से कोई नहीं होगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, यहाँ पर जी क्वेश्चन नंबर बयालीस क्या बोला जा रहा है? लेन देन के लिए मुद्रा की मांग होती है, तो बयालीस नंबर का राइट आंसर जो है दोस्तों डी नंबर, यानी क्या इनमें से कोई नहीं राइट आंसर हो जाएगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर आ चुके हैं तैंतालीस, क्या बोला जा रहा है दोस्तों? कह रहा है कि जनता का बैंक कौन है? तो जनता का बैंक कौन है? तो इसका तैंतालीस नंबर का राइट आंसर डी नंबर, इनमें से कोई नहीं होगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, यहाँ पर आ चुके चौवालीस नंबर क्वेश्चन, क्या बोला जा रहा है? व्यापारिक निम्नलिखित में कौन प्रकार के ऋण देते हैं? तो चौवालीस नंबर का राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा, इनमें से सभी हो जाएगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर पैंतालीस क्या बोला जा रहा है पर कह रहा है कि बैंक दर में वृद्धि सूचक है। बैंक दर में वृद्धि सूचक क्या है? तो पैंतालीस नंबर का राइट आंसर डी नंबर, यानी बी और सी दोनों हो जाएगा।
चलिए अब देखिए क्वेश्चन नंबर यहाँ पर छियालीस क्या बोला जा रहा है, केंद्रीय बैंक ऋण की उपलब्धता उपलब्धता को बढ़ा सकता है। छियालीस नंबर का राइट आंसर ए नंबर हो जाएगा, यानी पुनर्खरीद दर बढ़ाकर। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर आज सैंतालीस नंबर क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि निवेश के निर्धारक घटक कौन से हैं। तो सैंतालीस नंबर का राइट आंसर जो हो जाएगा दोस्तों क्या हो जाएगा, तो डी नंबर, यानी इनमें से कोई नहीं होगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर आ चुके हैं यहाँ पर अड़तालीस, क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि कीन्सियन विचारधारा के अंतर्गत आय के संतुलन का निर्धारक निम्नलिखित में से कौन है। तो अड़तालीस नंबर का राइट आंसर जो है डी नंबर, यानी इनमें से कोई नहीं होगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर आ चुके उनतालीस उनपचास नंबर, क्या बोला जा रहा है, गुणक को व्यक्त किया जाता है। तो इसका उनचास नंबर का राइट आंसर उनपचास का क्या हो जाएगा, बी नंबर राइट आंसर, यानी के बराबर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, त्रिभुज वाई हो जाएगा, वन हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर देखिए पचास नंबर क्या बोला जा रहा है कि अवस्फीतक अंतराल मापा है। दोस्तों इसका माप है क्या है, पचास नंबर का राइट आंसर ए नंबर हो जाएगा, न्यून मांग की, न्यून मांग की हो जाएगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर इक्यावन क्या बोला जा रहा है पर कह रहा है कि व्यापार चक्र के उत्पन्न होने पर निम्नलिखित में से कौन से कारण है। इक्यावन नंबर का राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा, यानी इनमें से कोई नहीं होगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर बावन क्या बोला जा रहा है दोस्तों, कह रहा है कि ब्रिटिश अर्थशास्त्री ने जे एम कीन्स की पुस्तक द जनरल थ्योरी किस वर्ष प्रकाशित हुई। तो बावन नंबर का राइट आंसर ए नंबर हो जाएगा, यानी 1926 में हुई थी। अब यहाँ पर आ चुकी दोस्तों तिरपन नंबर, महामंदी किस वर्ष आई थी। तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, तो यहाँ पर जो दोस्तों हो जाएगा यानी तिरपन का, तो डी नंबर यानी 1919 में आई थी। अब चौवन नंबर को देख लेते हैं, क्या बोला जा रहा है दोस्तों, कह रहा है कि कीन्स के गुणक को निम्नलिखित में से कौन तत्व प्रभावित करते हैं। इसका राइट आंसर चौवन नंबर का, तो डी नंबर राइट आंसर हो जाएगा, यानी इनमें से कोई नहीं। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर पचपन क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि विनिमय दर को निम्नलिखित में कौन से रूप है। तो पचपन नंबर का राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा, यानी इनमें से कोई नहीं होगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर आज छप्पन नंबर क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि बजट के संगठक निम्नलिखित में से कौन है। तो दोस्तों छप्पन नंबर का राइट आंसर ए नंबर हो जाएगा, यानी बजट प्राप्तियां राइट आंसर हो जाएगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर आ चुके संतावन नंबर क्या बोला जा रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा सरकार का पूंजीगत व्यय है। संतावन नंबर का राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा, यानी इनमें से सभी। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर आ चुके अंठावन नंबर क्या बोला जा रहा है, प्राथमिक घाटे का सही माप क्या है। तो अंठावन नंबर का राइट आंसर ए नंबर हो जाएगा, यानी राजकोषीय घाटा राजस्व राजस्व घाटा हो जाएगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर देखेंगे हम लोग उनसाठ क्या बोला जा रहा है दोस्तों? कह रहे कि व्यापार संतुलन में कौन सी मद है सम्मिलित है? तो इसका राइट आंसर उनपचास नंबर का बी नंबर हो जाएगा, यानी पूंजी अंतरण, राइट आंसर पूंजी अंतरण हो जाएगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर साठ नंबर यहाँ पर क्या बोला जा रहा है? निम्नलिखित में से कौन खाते का संगठक है? तो इसका साठ नंबर का राइट आंसर सी नंबर हो जाएगा, यानी प्रत्यक्ष निवेश राइट आंसर हो जाएगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर इकसठ क्या बोला जा रहा है? बोला जा रहा है कि किनके अनुसार अर्थशास्त्र मानव कल्याण का विज्ञान है? तो इकसठ नंबर का राइट आंसर जो हो जाएगा डी नंबर, यानी एडम स्मिथ हो जाएगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर बासठ क्या बोला जा रहा है? कह रहा है कि सभी क्रियाएं जो आय सृजित करती है, इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा दोस्तों? बासठ नंबर का बी नंबर, यानी आर्थिक क्रियाएं कहलाती है। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर तिरसठ क्या बोला जा रहा है? कह रहा है कि निम्न में से किस आधार स्तंभ पर आर्थिक समस्याओं का ढांचा खड़ा है? तो तिरसठ नंबर का राइट आंसर ए नंबर हो जाएगा, यानी असीमित आवश्यकताएं। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर आ चुके हैं दोस्तों यहाँ पर चौंसठ नंबर क्या बोला जा रहा है? कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन सा कथन सही नहीं है? तो चौंसठ नंबर का राइट आंसर सी नंबर हो जाएगा, यानी समाजवादी अर्थव्यवस्था में प्रतियोगिता की अनुपस्थिति होती है। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर पैंसठ क्या बोल रहा है? निम्न में से कौन सी कौन सा कथन सही है? तो पैंसठ नंबर का राइट आंसर जो हो जाएगा, यानी क्या हो जाएगा? डी नंबर यहाँ पर जो हो जाएगा दोस्तों, इनमें से सभी हो जाएगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर क्या बोला जा रहा है? छियासठ। छियासठ क्या कह रहा है? कह रहा है कि जब कुल उपयोगिता अधिकतम होती है तब सीमांत उपयोगिता डैश होती है। क्या होती है? छियासठ नंबर का राइट आंसर सी नंबर हो जाएगा, यानी शून्य होती है। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सड़सठ। सड़सठ नंबर क्वेश्चन क्या बोला जा रहा है? जब एक्स वस्तु की कीमत का परिवर्तन वायु वस्तु की मांग को प्रभावित करता है तब ये मांग की लोच कहलाती है। तो क्या कहलाती है दोस्तों? इसका राइट आंसर सी नंबर हो जाएगा, यानी तिरछी मांग की लोच। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर अड़सठ क्या बोला जा रहा है? सामान्य वस्तु के लिए आय प्रभाव क्या होती है? तो अड़सठ नंबर का राइट आंसर जो हो जाएगा दोस्तों क्या हो जाएगा? तो सी नंबर राइट आंसर, यानी ऋणात्मक होती है। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर उनसाठ नंबर उनसत्तर नंबर क्या बोला जा रहा है? कह रहा है कि उदासीनता वक्र है, तो कौन सी वक्र है? इसका राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा, यानी इनमें से कोई नहीं राइट आंसर होगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सत्तर नंबर क्या बोला जा रहा है? कह रहा है कि निम्न में से कौन मांग वक्र को एमंजिल वक्र कहा जाता वक्र भी कहा जाता है? तो दोस्तों सत्तर नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी नंबर, यानी इनमें से कोई नहीं राइट आंसर होगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर आ चुके हैं दोस्तों इकहत्तर नंबर क्या बोला जा रहा है? क्या कह रहा है कि सीमांत उत्पाद है, तो सीमांत उत्पाद क्या है? तो इकहत्तर नंबर का राइट आंसर जो है ए नंबर, यानी क्या हो जाएगा? T P N minus T P N minus one हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर क्या है, बहत्तर नंबर आ, क्या है? मौद्रिक मौद्रिक लागत है। तो दोस्तों मौद्रिक लागत क्या है? तो बहत्तर नंबर का राइट आंसर जो हो जाएगा ए नंबर, यानी क्या क्या है दोस्तों? तो यहाँ पर राइट आंसर जो हो जाएगा यानी स्पष्ट लागत है।
अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर क्या, तैंतालीस नंबर, सॉरी तिहत्तर नंबर क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि किस बाजार की में मांग की लोच इकाई से अधिक होती है, तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा दोस्तों देख लीजिए। तो तिहत्तर नंबर का राइट आंसर जो है ए नंबर यानी पूर्ण प्रतियोगिता राइट आंसर हो जाएगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर आ चुके चौहत्तर नंबर क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि पूर्ण विस्तार के आ, का अर्थ है, तो इसका पूर्ण विस्तार का अर्थ क्या होता है, पूर्ति विस्तार का, तो चौहत्तर नंबर का राइट आंसर सी नंबर होगा यहाँ पर, यानी ए, ए और बी दोनों हो जाएगा। यहाँ पर देख लीजिए अच्छी तरीके से ए और बी में क्या लिखा हुआ है, ठीक है दोस्तों। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर पचहत्तर क्या बोला जा रहा है, पर कह रहा है कि पूर्ति वक्र पर संचलन क्या होता है, तो इसका पचहत्तर नंबर का राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा, इनमें से सभी हो जाएगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर क्या बोला जा रहा है पर कह रहा है छिहत्तर नंबर क्या कह रहा है, कह रहा है कि आर्थिक समानता के कारण वर्ग संघर्ष किस अर्थव्यवस्था की विशेषता है, तो इसका राइट आंसर छिहत्तर नंबर का क्या हो जाएगा, तो डी नंबर राइट आंसर इनमें से सभी हो जाएगा। चलिए अब देखते हैं सतहत्तर नंबर क्वेश्चन क्या बोला जा रहा है, यहाँ पर कह रहा है कि उत्पादन संभावना वक्र कब एक सरल रेखा की आकृति लेता है, इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा सतहत्तर नंबर का, तो डी नंबर राइट आंसर यानी क्या हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं हो जाएगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर आ चुके हैं यहाँ पर दोस्तों, क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि अठहत्तर नंबर गौसेन का प्रथम नियम निम्नलिखित में से कौन सा है, तो इसका अठहत्तर नंबर का राइट आंसर ए नंबर हो जाएगा, यानी मांग का नियम हो जाएगा ए नंबर। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर उनासी क्या बोला जा रहा है पर कह रहा है कि मांग की लोच इकाई से अधिक होती है जब क्या होता है दोस्तों, इसका राइट आंसर यानी उनासी नंबर का सी नंबर हो जाएगा, यानी जब कीमत बढ़ने से कुल व्यय में परिवर्तन नहीं होता है। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर आ चुके हैं दोस्तों अस्सी नंबर क्या बोला जा रहा है, किस बाजार में वस्तु की कीमत उत्पाद के सभी स्तर पर सदैव स्थिर होती है, तो अस्सी नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी नंबर यानी एक अधिकारी प्रतियोगिता हो जाएगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर क्या बोला जा रहा है, इक्यासी नंबर कह रहा है कि दीर्घकाल में मांग पूर्ति शक्तियों द्वारा निर्धारित कीमत क्या होती है, तो इसका राइट आंसर डी नंबर इनमें से कोई नहीं होगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर बयासी क्या बोला जा रहा है, एक फॉर्म का मांग वक्र पूर्ण लोचदार है होता है, तो दोस्तों बिरासी नंबर का राइट आंसर क्या होगा, तो बिरासी नंबर का राइट आंसर बी नंबर होगा, यानी एक अधिकार राइट आंसर हो जाएगा एक अधिकार में। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर तिरासी क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि व्यापक अर्थशास्त्र का मुख्य यंत्र राष्ट्रीय आय विश्लेषण किसने कहा, तो तिरासी नंबर का राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं होगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर चौरासी क्या बोला जा रहा है, यहाँ पर कह रहा है कि द्विक्षेत्रीय अर्थव्यवस्था में अंतःक्षेपण का मुख्य स्रोत है, तो चौरासी नंबर का राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं होगा। अब देखिए क्वेश्चन नंबर पचासी क्या बोला जा रहा है, पर कह रहा है कि चालू कीमत पर सकल राष्ट्रीय आय को कहते हैं, तो पचासी नंबर का राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा, जीएनपी हो जाएगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर छियासी क्या बोला जा रहा है, मध्यवर्ती उपयोग का संबंध है, तो छियासी नंबर का राइट आंसर सी नंबर हो जाएगा, यानी सी और बी दोनों हो जाएगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सतासी क्या बोला जा रहा है, मुद्रा वह है जो कार्य मुद्रा का कार्य करे यह परिभाषित सम्मिलित है। तो सतासी नंबर का राइट आंसर ए नंबर हो जाएगा, यानी क्रिया, क्रियात्मक परिभाषा में। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर अठासी, क्या बोला जा रहा है? मुद्रा के मूल रूप में अस्थिरता मुद्रा का क्या होती है? तो इसका सतासी अठासी नंबर का डी नंबर हो जाएगा, इनमें से सभी हो जाएगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर नवासी, क्या बोला जा रहा है यहाँ पर? कह रहा है कि बचत जमा की विशेषता है, तो बचत जमा की विशेषता क्या है? तो इसका बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा, यानी ये निकट मुद्रा का अंग होती है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर नब्बे नंबर देखेंगे, नब्बे नंबर क्या बोला जा रहा है दोस्तों? कह रहा है कि केंद्रीय बैंक के समाशोधन गृह के कार्य का निम्न में से क्या लाभ है? तो नब्बे नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो सी नंबर, यानी इनमें से केंद्रीय बैंक को व्यापारिक बैंकों की तरल स्थिरता का पता चलता है। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर इक्यानबे क्या बोला जा रहा है? साख संकुचन के लिए क्या होती है? तो इक्यानबे नंबर का सी नंबर, यानी संविधिक तरलता अनुपात में कोई परिवर्तन नहीं होता है। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर इक्यानबे की, बिरानबे की ओर। तो देखिए बिरानबे क्या बोला जा रहा है? कह रहा है कि बैंकों में ग्राहक सेवा सुधारने हेतु सुझाव के लिए किस वर्ष 1990 में किस समिति का गठन हुआ? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बिरानबे का सी नंबर, यानी क्या होता? वर्मा समिति कहा गया। ठीक है दोस्तों, अब आगे की ओर बढ़ते हैं तिरानबे नंबर की ओर। तो यहाँ पर आ चुके तिरानबे नंबर क्या बोला जा रहा है? कह रहा है कि मुद्रा गुणक है, क्या है दोस्तों? तो तिरानबे नंबर का राइट आंसर सी नंबर हो जाएगा, यानी एच बराबर सी प्लस आर हो जाएगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर चौरानबे क्या बोला जा रहा है? कह रहा है कि बचत कब ऋणात्मक होती है? तो चौरानबे नंबर का राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा, यानी क्या हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर A P C plus A P S बराबर वन। ठीक है दोस्तों, चलिए अब आगे की ओर बढ़ते हैं, पंचानबे नंबर क्वेश्चन क्या बोला जा रहा है? निवेश जो आय स्तर से सम, स, स, स्वतंत्र होता है, तो पंचानबे का क्या हो जाएगा? डी नंबर राइट आंसर, यानी वास्तविक निवेश कहलाता है। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर छियानबे क्या बोला जा रहा है दोस्तों? कह रहा है कि साधन सेवाओं के रोजगार में वृद्धि उचित है जब क्या होती है? तो छियानबे नंबर का राइट आंसर सी नंबर हो जाएगा, यानी क्या हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर मांग बरा, मांग अपन क्या हो जाएगा? सामूहिक पूर्ति। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर आ संतानवे नंबर क्या बोला जा रहा है? कह रहा है कि गुणक ज्ञात कीजिए यदि एमपीएस बराबर क्या मूल्य जीरो पॉइंट पचहत्तर है, तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर डी नंबर होगा, यानी वन पॉइंट सड़सठ हो जाएगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर अंठानबे क्या बोला जा रहा है? कह रहा है यहाँ पर, कह रहा है कि अतिरोग अतिरेक मांग उत्पन्न होने का निम्न में से कौन सी कारण नहीं है? तो इसका राइट आंसर अंठानबे का डी नंबर हो जाएगा। क्या क्या कह रहा है इसका? कह रहा है कि सार्वजनिक व्यय में कमी। ठीक है, अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर निन्यानबे क्या बोला जा रहा है पर? कह रहा है कि निम्न में से कौन राजकोषीय उपाय नहीं है? तो निन्यानबे नंबर का राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा, नहीं बैंक दर जो है ये क्या है? राजकोषीय उपाय नहीं है। अब यहाँ पर अंतिम प्रश्न है दोस्तों 100 नंबर क्वेश्चन, राजकोषीय अनुसार का सूचक है, तो राजकोषीय अनुसार का सूचक क्या होगा? तो इसका राइट आंसर सी नंबर, यानी क्या हो क्या हो जाएगा दोस्तों?
राजस्व घाटा, राजस्व घाटा को क्या कहा जाता है? राजकोषीय अनुशासन कहते हैं। दोस्तों आज का वीडियो हम लोग ऑफिशियल Economics का मॉडल पेपर का था, तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और दोस्तों इतना ही तक, और कमेंट में बताइएगा कि और आपको किसका जो है वीडियो चाहिए। तो आज का वीडियो इतना है, तब तक ले जय हिंद जय भारत।